प्रधान मंत्री बनने के बाद नरेंदर मोदी अपनी पहली यात्रा पर हैं। पीम मोदी केरल के त्रिसूर पहुँच गए हैं और आज वह केरल में रहेंगे। यहाँ पर वह प्रसिद्ध गुरु वायूर मंदिर के दर्शन करेंगे और साथ ही मंदिर में विशेश पूजा अर्चना भी करेंगे जिसके बाद पीम मोदी बीजेपी कारेकरताओं को संबोधित करेंगे। आपको बता दें कि गुरु वायूर मंदिर काफी पुराना है और मंदिर के गर्भ ग्रह में कृष्ण भगवान की मूर्ती है साथ ही आपको बता दें कि PM मोधी नेवी के हलिकॉप्टर से मंदिर पहुचे हैं और केरल दोरे के लिए PM मोधी बीती रात ही कोच्ची पहुच गए थे बता दें कि मंदिर में दर्शन और जनसभा को संबोधित करने के बाद मोधी दिल्ली के लिए दोपहर दो बजे रवाना हो जाएंगे इसके बाद PM मोधी आध ही माल दीव और श्री लंका यात्रा के लिए रवाना हो जाएंगे PM मोधी के दोरे को लेकर BJP की प्रदेश इकाई ने टूइट किया था कि प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी 8 जून को गुरु वायूर श्री कृष्न मंदिर में पूजा करेंगे और गुरु वायूर श्री कृष्न ह.स मैदान में सुभा आम सभा होगी जिसमें आप सभी का स्वागत है अगर आप हमारी ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज पंजाबकेसरी.com को लाइक करें और अगर आप हमारी ये वीडियो योटियो पर देख रहे हैं तो हमारे योटियो चैनल पंजाबकेसरी.com को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि पलपल की खबरों के अपडेट्स आपको मिलते रहें अभिशेक माथूर पंजाबकेसरी दिनली झाल प्नौर सब्सक्राइब करें